नमस्कार मित्रों मैं नीरत सक्सेना फिजिक्स वेकल्टी लास्ट लेक्चर जो अपन ने लिया है उसमें वीट स्टोन ब्रिज वीट स्टोन प्रिंसिपल और वीट स्टोन प्रिंसिपल पर आधारित उपकरण मीटर बीज यानि मीटर से तो हमने पढ़ा है मीटर से तू आपके प्रैक्टिकल लेब के पॉइंट ओफ यू से एक इंपोर्टेंट इस्टूमेंट है यानि प्रैक्टिकल लेब में जब आप जाएंगे तो मीटर से तू के लगभग तीन प्रैक्टिकल आपको मिल सकते हैं पहला अज्यात प्रतियोत का मापन करना, दूसरा शेनी क्रम सेयोजन की सत्यता जाचना, तीसरा समानतर क्रम सेयोजन की सत्यता की जाच करना. ये तीन प्रेक्टिकल उस पर आधरित हैं, इसके अलावा अगर बॉर्ड पेपर में कहें अपन, एकेडमिक में, तो बॉर्ड पेपर में मीटर ब्रिज पर बैज्ड या वीट इस्टोन बिज्ड पर बैज्ड नुमेरिकल पोसिबल है, उसकी पोसिबलिटी अपन मान सकते है क्योंकि छोटा निमेरिकल होता है सिंपल होता है तो मैं दोनों पर आपको एक एक निमेरिकल डाल के देता हूँ ताकि अगर निमेरिकल आजाए जो ज़्यादा कठिन आता नहीं है आ जाए तो उसको सिंपल ही करें पहले अपन निमेरिकल ले लेते हैं मीटर बिच्च का जैसे इसने कहा प्रत्रियोद P बराबर दो ओम है ज़र क्यूं बराबर छे ओम आर बराबर आठ ओम एस बराबर तीन ओम इस तरह से इसने सवाल अपने को दे दिया अब इसका प्रश्ण होगा सीधा सीधा कि एसके शेड़ी क्रम में कितना प्रतिरोद और जोड़ें कि सेतु संतुली तवस्था में आ जाए इसका मतला अबी संतुली तवस्था नहीं है ये एस सही नहीं है तो इसको मैं इस ज़ेश लिख दूँ क्योंकि ये किरा इसके शेड़ी क्रम में कितना प्रतिरोद और जोड़ोगी कि सेतु संतुली तवस्था में आ जाए तो पहले देखें कि ये तो समझ में आए गया कि ये कंप्लीट नहीं है कुछ और आना चीए इसका तो पहले देखें एस की ज़ेगे होना क्या चीए था तो वीट इस्टोन प्रिंसिपल के नुसर क्योंकि पी अपोन क्यू इस इक्वल टू आर अपोन इस इन कंडिशन या इन बैलेंस कंडिशन संतुली तवस्था में इस से लिए एस इस इक्वल टू होना चीए क्यू अपोन पी इंटू आर यानि एस क्यू की वेल्यू अपने पाह है इस सही 6 आर की वेल्यू एट और पी की वेल्यू टू या फोर टाइम सिक्स फोर जा 24 तो वास्तम में एस के इस्तान पर 24 ओम होना चाहिए था जबकि यह कितना तीन ओम तो सब कितना शेनी करम में जोड़ना है तो यदि एस डेश के शेनी करम में एक्स जोड़ा जाए तो तो सब आना कितना ची एक्स इसके शेनी करम में जोड़ना है एस की वेल्यू तो आपको पता पड़ीगी एस डेश आपको दिखाई रखा है तो बोलो एक्स कितना होना ची यह नहीं एक्स इस इक्वल टू 24 माइनस 3 इस इक्वल टू 21 ओम तो एस के शेनी करम में आप 21 ओम जोड़ो से तो संतुली तवस्था में आ जाएगा अब दिखो इसी में सवाल में वेरिशन का मतलब जैसे वो यह भूँच सकता इसके समांतर क्रम में कितना जुड़ो तो तरीका अब समांतर क्रम का रहेगा मेरे केरिका मतलब है के मीट सोरी वीट स्टों सेतु में इस टाइप के दारा की दिशा के संतुलन अवस्था के इस्थान बदलने के एसे निमेरिकल आता है जो कुछ निमेरिकल की बात है तो थेयोरिटिकल मैंने बो ले दिये एक निमेरिकल मैं मीटर से तुका ले लेता हूं है यह सब मीटर से तुका भी छोटा से आता है लगबग इसी टाइप का मान लीजी आप यह से सब एक तार दे वह अपन एसी लिखने तो आप एसी लिख दो यह यहां पर रजिस्टेंज दिखा देंगे अब इसमें से कोई एक अन्नोन कर दिया जाएगा है यह यह यहां पर सरकिट जोडने के लिए यह सेल बेटरी लगा दी सेल बेटरी पर वेल्यू लिख भी सकते हैं है ने जाब और भी जरूरी भी नहीं अब यह केदे साब यह सियों यह बीच में बता दिए गेलवनों मीटर यह तो चित्र में ही दिखा देंगे संतुली तवस्था में हैं और यह जोकी रख देंगे यहां पर यहां पर लिख दिया जैसे 80 सेंटीमीटर यह वाली लंबाई है ने और यह वाली लंबाई लिख दी बीस सेंटीमीटर या आप सोते समझी लोगें और यह पूछ लिया साब आर का मान बताओ तो यह से इस टाइप में आप कुछ भी पोसिबल है वो तो आप कैसे भी देख लो हैना फॉर्मूला भी है अपने पार संतुल लंबाई देर रखे उससे भी निकाल लेंगे पर यह नेचर है साब इस टाइप में कोई निमेरिकल पूछ सकते हैं एक्जेक्ली यही पूछें पर यह पूछेंगे इस तरीके से किसाब सेदू संतुली दवस्ता में हैं आप आर की वेल्यू बता दो हैंजा किले यहां लंबाई यह पूछ सकते हैं इस पर फॉर्मूला बनाया था एस इस इक्वल टू हंडेड माइनस एल अपोन एल इंटु आर इस लिए आर इस इक्वल टू एस इंटु एल अपोन हंडेड माइनस एल इससे आ जाएगा क्योंकि अब आप से यह आर पूछ रहा है एसकी जगे तो फुलफिल कर दी इसने, एसकी जगे तो ऐससे लिख दिया, हैंदा, तो आप चाहो तेजसे निकाल लो यह ऐसे, सैंटिमीटर मेरे इन दो लंबाईयों को, एल बीस हैंदा, और सो माइनस एल, तो सो माइनस एल यहनि क्यों, यह आईगा आपके कितना आ रहा है असी आ रहा है नहीं तो सो माइनस बीस कर लो तो आर की जाएगे कितना जाएगा सब बीसों तो आपको फॉर्मूला याद है तो फॉर्मूले से कर लो अगर फॉर्मूला याद नहीं भी है तो डारेक्ट भी कर सकते हैं यह तो फॉर्मूले से कर दिया मैंने आप डारेक्ट कर दो इस से कर दो पी अपन क्यू बराबर और अपन एस इसलिए आर इस इक्वल टू पी इंटू एस अपन क्यू अब लंबाया सेंटीमीटर में तो आप इससे कर दो पी की जगे कितना है स्ट्वंटी एस की पी जगे कितना है एक्टि यह संतिमीटर काची जाएंगे इस से भी आंसर कितना आएगा इस टाइप में आप से क्यूशन राइच किये जा सकते हैं इसनी मिने इसको सेंपल में चोटा रता कि सब इसमें ज्यादा हां और चशान आने की आधर उपकरण हो चुके अब अपने को नया उपकरण पढ़ना है बहुत शांदार गजब का इसमें प्रियोक्षाला के इस नय उपकरण में थोड़ा सा पेशेंस रखना है इसके तीन चार टोपिक तक आपको पेशेंस रखना पड़ेगा उसका रेजन मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इस्टूमेंट अपने सामने होता नहीं हम थियोरी से एक प्रैक्टिकल को आपको लाइव इमेज करवाते हैं कि हाँ ऐसा कर लो ऐसा हो रहा है वैसा सोचो तो देखो एक्यूरेसी नहीं आ पाती क्योंकि मुझे जो इस्टूमेंट अच्छी तरह से याद ह हो सकता आपने उसको देखा ही नहीं हो तो आपके दिमाग में स्वावी ग्रूप से भूमी का नहीं बन पाती है इससे मैंने आपसे दो तरह से बात किया तो मैंने का आपसे कि भी आप मोशन डलींगे डाउनलोड कर लो उसमें सब ये चीज डाल दी जाएंगे या फिर मीटर से तु कैसा होता है विभो मापी कैसा होता है और फला फला है तो कहने का मतलब आपा options हैं के लिए लेकिन अब instrument जब आ रहा है तो आप ये expect करें कि पहले ही topic से समझ मा ले जाए तो नहीं पहले तो उस instrument की importance क्या है वो instrument कैसा है वो measurement कैसे करेगा ऐसे कई सारे पहलू हो होते हैं जो एकदम के लिए निया होते तो आप मुरूफ इस में इस लेक्चर के अलावा अगला लेक्चर देना अगला लेक्चर recurring होते या अगले लेक्चर का half पर आपको बात समझ में आने लग जाएगी एक दम नहीं आती है यह आप शोर समझें बस आप कंसंट्रेट रहे हैं मैं हलाकि आप कोई माली जो कोई बच्चा के देगे साव माँ पर यह सुविधाई भी नहीं तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है मैं कोशिश ही करूँगा कि आपके सामने वो चीज लाइव जैसी इलाके पटकी जा इंग्लिश में इसे बोलते हैं पोटेंशियो मीटर के लिए है अब इस उपकरण के परिच्चे की प्रारंभिक लाइन में विवाद पैदा हो जाएगा जैसे मैं बोलूँ विवव मापी विववांतर विद्यूत वागबल विवव आदी को शुद्धता से मापने का एक उपकरण है अब यहीं विवाद चलो हो गया यानि ये टोपिक चलने से पहले ही रुग गया कैसे रुग गया कि मैंने कहा वही विवांतर विवव तो आप definitely ऐसा सोचेंगे कि आप फिर वोल्ट मीटर क्या है भाई वोल्ट मीटर भी तो यही काम करता है तो फिर आपके दिमाग में बात आनी भी चाहिए कि वोल्ट मीटर क्या चीज है तो साब सौभावी ग्रूप से पहले मेरे को वोल्ट मीटर में होने वाली समस्या या उसके पाठ्यांग में होने वाली तुर्टी के बारे में आपको समझा देना चाहिए ताकि फिर आप पोटेंशियो मीटर को पढ़ने में रुची ले तो साब एक बार के लिए मैं पोटे में कहां दिक्कत आ रही है इसलिए हमने विबो मापी की तैयारी की तो देखो इससे समझो आप ये एक चालक है है ये चालक है ये साब बिंदू ए ये बिंदू बी ठीक है इन बिंदों को मैं उपड़ डाल देता हूँ ताकि मैं अपनी बात को बहुत अच्छे से समझाना चाहता हूँ है आपको पर्फेक्टली बात समझ में आए ये बिंदू ए ये बिंदू बी ये रिजिस्टेंस आर इस सर्किट में आपने आई धारा कि सप्लाई की बात को समझना सब बड़ा मज़दार चीज़े तो प्रतिरोध के सिरों पर विबान तर कि ओरिजिनल ये ट प्रतिरोध के सिरों पर विबान तर का ओरिजिनल मान आई आर होना चीज़े ये थार्त मान के दो हिंदी में चलें अपन ट्यू वैल्यू विल्यू अब ये एक्यूरेसी वोल्ट मीटर लगाने पर आज जाती है क्या तो देखां सब इस को मापने के लिए सही मान को या एक्यूरेट वेल्यू को मापने के लिए मैं वोल्ट मीटर का इस्तेमाल करता हूं वोल्ट मीटर सदेव समानतर करम में ही लगाते हैं ये बात तो आप रट लीजिए लगबग लगब वोल्ट मीटर के प्रतिरोध को मैं RG लिख देता हूँ, क्योंकि वोल्ट मीटर के अलवेनो मीटर से बना होता है, उसको मैंने RG लिख दिया, अब सब आप accurate value तो जानते ही हो, कि IR आनी चीए, अब ये वोल्ट मीटर आपको IR दिखा दे, तो आप समझ जाना, कि वोल्ट मीटर अच्छा उप क रहने हैं, फिर वीबो मापी को पढ़ने की आवश्यक्ता पढ़ेगी ही नहीं, चलो सब, आप देखो ध्यान से, ये संधी, क्यर्चाव का नियम पढ़के निम्टिवाप, संधी ये पर आओ, धारा आई, संधी पर आती, स्वाविक रूप से, धारा का कोई अंश, शाखा ये संधी से विभाजित जरूर होगा, मान लेजिए, आई वन धारा, वोल्ट मीटर की तरफ गमन करगी, अब यहां कित्ती धारा बची, आई माइनस आई वन, ये आई वन धारा वापिस इदर जाती है, और संधी बी पर इदर से आई माइनस आई वन आती है, और इदर से एक्यूरेट वेल्यू पढ़ना चाहते थे, लेकिन, देखो सब, वोल्ट मीटर का पाठ्यांग, अब ये दिखाता हूं, वोल्ट मीटर का पाठ्यांग क्या है, आई माइनस आई देश, सोरी, आईवन नहीं, आई माइनस आई वन नहीं, इन्टु आर, ये देखा आप, आई माइनस आई वन इंटु आर, तो वोल्ट मीटर कितना पाठ्या, आई आइआर माइनस आईवन आर, ये तो घजब चक्कर पढ़ गया, या नि औरीजनल वेल्यू तो है आई आर और वोल्ट मीटर कितना कम पढ़ रहा है इतनी एरर आ रही है पहले तो सोच ओई एरर आई क्यों पढ़ना तो आई आर आ रही ची यह न में वोल्ट मीटर तो नहीं पढ़ रहा इर उसने जो पढ़ के दिखाय हूँ दार अंटु प पढ़ना चीज इसकी जए क्या पढ़ा है आई यार माइनस आई वनार यानि इतना मान कम पढ़वा है यह कम ही आ रही है वोल्ट बीटर ने यह कम क्यों पढ़ा उसका रीजन देखें सर्किट की तरफ देखो वोल्ट बीटर ने यह कम इसने पढ़ा क्योंकि उसने सर्किट स करन्ट लेता ही नहीं आईवन बराबर जीरो होती अगर आईवन बराबर जीरो कर देंगे तो और इदनल मान आजाए यह दिफा आईवन बराबर जीरो कर दो तो वोल्ट मीटर द्वारा पढ़ा गया पठेंका जाएगा आई आजाएगा जो एक्यूरेट है उसमें कोई अगर आईवन बराबर जीरो हो जाए तो फिर तो वोल्ट मीटर शुद्ध पढ़ देगा फिर अपने को विबाव मापी की आवश्यक्ता नहीं पढ़ेगी देखा आईवन जीरो हो सकता है क्या यानि वोल्ट मीटर परिपस से धारा ग्रेंड ना करे ऐसा सम्भव है क्या दोनों समानतर कम में समानतर कम में विबावानतर समान होता है तो सब नीचे की तरब तो विबावानतर आईवन आर जी उपर की तरब तो आपको पता है इसे आई माइनस आईवन इंटू आर अपना सारा फोकस रेना चाहिए आईवन पर आईवन को सेपरेट कर लो तो आई R इदर से आजाएगा, यह RG, I1 R और I1 RG, उदर से इदर लिया है, अब यहां क्या बचा, R into I, यहां नहीं, value of I1 is equal to R upon R plus RG into I, और ज्यादा better clear करने के लिए R से denominator और numerator को divide को दे, यहांने हर और अंश में R का भाग दे लो, और ज्यादा scene clear हो जाएगा, तो सब और ज्यादा scene clear करने के लिए, उपर और नीचे मैंने R का भाग दे लिया, into I, अब देखते हैं, देखां, I1, 0 हो सकता है, क्या, देखते हैं, पहली संभावना, यदि RG much, much, much greater than R, RG किसका प्रतियोद, वोल्ट मीटर का, अगर वोल्ट मीटर का प्रतियोद उच्छ हो, अत्य दिक उच्छ हो, बटे वाली राशी बढ़ जाएगी, तो, I1 much, much, much less than I, I1 कम हो जाएगा सब, क्या करो आप, वोल्ट मीटर का प्रतियोद बढ़ा दो, उच्छ कर दो, जब आप वोल्ट मीटर का प्रतियोद, RG बढ़ा देंगे, तो, according to derivation, RG बढ़ाने से, I1 का मान अल्प हो जाता है, तो, सब उच्छी प्रतियोद से, वोल्ट मीटर बनाया जाए, तो मान, शुद्धता की और बढ़ेगा, क्योंकि, I1 अल्प होगा, तो, जैसे जैसे, I1 अल्प होगा, विश से, वोल्ट मीटर द्वारा पढ़ा गया, पाठांग, शुद्धता चला जाएगा, 100% accuracy के लिए, तो, I1 बराबर 0 ना चाहिए, देखना, 0 हो सकता है क्या, अब देखो, यदि, RG is equal to anand, infinite, RG की जगे, तो, I1 बराबर 0, I1 0 हो सकता है सब, कह रहाईए, लेकिन I1 0 होने के लिए, वोल्ट मीटर का प्रतियोद कित्ता होना चाहिए, वोल्ट मीटर का प्रतियोद अनन्त होना चाहिए, और अपन इस वासलियत को जानते हैं, कि अनन्त कोई value नहीं है, अनन्त का तो कोई अन्ती नहीं है, तो साब ये तो उप्पर वाली बात तो सही है, कि साब वोल्ट मीटर के प्रतियोद को अत्य दे कुछ करें, तो प्रतियोद को अत्य दे कुछ करने सा आईवन का मान अल्प हो जाएगा, और आईवन का मान अल्प होगा तो वोल्ट मीटर द्वारा पढ़ा गया पाथ हां शुद्धता की ओर बढ़ेगा प्योरिटी आएगी एक्यूरेसी आएगी लेकिन अगर आपको 100% एक्यूरेसी चाहिए यानि आईवन जीरो चाहिए यानि वोल्ट मीटर कोई करंट ले ही नहीं ये चाहिए क्योंकि उसके करंट लेने से लपड़ा पेदा हुआ है हम जानते हैं तो सब ये कोई वेल्यू करंट की ले ही नहीं उसके लिए तो फिर वोल्ट मीटर का प्रत्योद अनन्त होना चीए अनन्त कोई माप नहीं है कोई मेजरमेंट नहीं है स्वाविके तो हम यह कह सकते हैं कि वोल्ट मीटर का प्रत्योद अनन्त हो नहीं सकता तो इसका मतलब फिर आईवन zero हो नहीं पाएगा और I-1 zero हो नहीं पाएगा तो वोल्ट मीटर कभी शुद्ध पढ़ने पाएगा तो वोल्ट मीटर द्वारा पढ़े गए पाठ्यान hundred percent प्याओर नहीं होते शुद्ध नहीं होते हो इनी सकते क्योंकि I-1 zero होना जरूरी है और उसके लिए वोल्ट मीटर का प्रित्योद अनंतोना आवश्यक है कि लेट सब तो स्वावी ग्रूप से यही वज़े थी कि हमने फिर एक इस्टूमेंट डवलप किया जो accurate value पढ़ता है है जब अब सब मैं विभाव मापी पे वापिस आजाता हूँ विभाव मापी क्या है विभाव मापी क्या है सब तो विभाव मापी की बात कर लें मैं इस पे सको ले लूँ कोपी चलो रेंदो कोई बात नहीं वाउपकरन जो विभावांतर विभाव विद्युत्वाग बर आदी का मापन से करता है तो विभव मापी की कारे प्रणाली आविक शेप बिंदू विदी पर आधारित है यानि नॉन डिप्लेक्शन मेथड पर इसकी कारे प्रणाली वर्किंग बैस्द है अब इसका क्या मतलब वह सब यह भी पूछ लेते हैं कई बार आपके पेपर्स वगेरा में चोटी-चोटी क्यूशन है अब हर क्यूशन का अपने को पता निरतक क्या पूछ लें तो अभी ध्यान आगा है कि हाँ यह पूछी जाने सकने वाली आद अब आपको भी तो समझता जरूरी आप भी तो नहीं सम पड़ता है तो उस समय परिपस से कोई धारा ग्रैंड नहीं करता मतला आइवन बराबर जीरो यह धारा लेने के कारण शुद्ध पड़ता है और विभाम आपी कोई धारा लेता ही नहीं है तो सब यह अविक्षे बिंदु विदी पर आधारित उपकरने अर्थात मापन के समय अट टाइम अफ मेजर्मेंट विभाम आपी परिपस से कोई धारा ग्रैंड नहीं करता है इसने 100% शुद्ध पड़ता है इसी कारण से विभाम आपी को अनंत प्रतिरोध वाला आधश वोल्ट मीटर भी करते हैं वोल्ट मीटर में अगर आज यह राव अनंत हो जाता तो आईवन बराबर जीरो तो वोल्ट मीटर भी शुद्ध पढ़ने लग जाता है उसको आधश वोल्ट मीटर कहते है अब वोल्ट मीटर तो शुद्ध पढ़ता नहीं पर यह तो पढ़ लेता है क्योंकि किस नॉन डिप्लेक्शन मेथर पर इसकी वर्किंग डिपेंड है तो इसको आईवन बराबर जीरो ही कहेंगे और जो अब धार रिस्यू नहीं करेगा तो शुद्ध पढ़ेगा तो इसलिए विबो मापी का दूसरा नाम है अनंत प्रत्रियोद वाला आधश वोल्ट मीटर तो यह तो साब इसकी शुरुआत हुई अब बात करते हैं इसके स पहले में आपको इसकी बनावट वगेरा के बारे में समझाता हूं बहुत शांदार चीजे साब है नहीं बनावट में कहा है सब विबो मापी में सर्वत्र एक समान लग बग अब 10 मीटर हम लेते हैं प्रेक्टिकल लें में जो तार है वो 10 मीटर लंबा है आप 20 मीटर लें पचास मीटर लें 100 मीटर लें मीटर से तु वाला तार तो एक मीटर लंबा होता है उसका नाम ही मीटर से तु पढ़ा है लेकिन यहां पर ऐसी बाउंडेशन नहीं है विबो मापी में तो तार की लंबाई आप जितनी ज़्यादा लेंगे उपकरन उतना ही शांदार उतना ही सुग्रा ही होगा लेकिन उपकरन के साथ सथ हमें हमारी सुविधाई भी देखनी पड़ती तार तो आप 100 मीटर लंबा लेलो फिर क्या होचा कुछ चक्के मापोगे क्या है तो इस्टुमेंट की अपनी एक प्रिंसिपल होता है उसका एक अपना डंग होता है हमारी अप अपना ही कठीन हो रहा है तो फिर इसे इस्टुमेंट से क्या मतलब है तो हमें हमारी सुविधा भी देखनी होती है इसे हैं लगबग 10 मीटर लंबा है 10 मीटर के दें आप ज्यादा लंबा ही करेंगे अच्छी बात है लेकिन वो मैंने आपको रीजिन बता दिया तो सब व मीटर लंबा बोला था मिश्दातु कॉंस्टेंटन यूरे का या मेगनीन का तार होता है उसमें भी यही बोला था बस उसमें तार एक मीटर लंबा था इसमें तार 10 मीटर लंबा है उसमें मिश्दातु का था इसमें मिश्दातु का है कारण आपको समझा दिया था अलफा नगर्णी होता है, अर्थात नाथ मिश्द१ HaTT के टाप में परिवार्टन से, उनके प्रतिरध में होने वाले परिवार्टन नगर्णी होते हैं, लेकिन नगर्णी होते हैं, बह। जढ़ा नहीं होते हैं, इससे समझे tadi तो सब मिश्ट दातु का अतार इसे हैं या एक बात मैं थोड़ा सा रोक के आपको समझाता हूँ इसमें हर बारी की बोलूँगा मैं उसका रीजन है कि थियोरी में चीठी के वेटेज थोड़ा कम है इनका लेकिन आप प्रेक्टिकल लेम में जाएंगे तो ये जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये छोटे-छोटे क्यूशन वहाँ पर पूछे जाएंगे और सहावे के छोटे-छोटे क्यूशन के हम जवाब न दे पाएं तो शर्मिंद्गी के साथ-साथ हमारे अंकों पर भी इसका प्रभाव पढ़ता है तो सहाव हमें दोनों से बचना चाहते हैं कि ना हमारे अंक कटें ना हमारे शर्मिंद्गी उठानी पड़े छोटे-छोटे साथ इससे मैं हर डेप्ट बोलूँआ अल पोसिबल जैसे मैंने कहा लंबाई जितनी ज़्यादा हो बैटर है अब कारण भी बताऊंगा मैं पर आप अभी से मानस बनाते रहिए क्यारी ज़्यादा लंबाई क्यों के रहा है क्योंकि आपके पास भी तो मेरे से पूछने के लिए प्रश्ण होने चाहिए वरना फिर मोशन लड़ने के डाउनलोड करके आप करेंगे क्या तो वहां भी आपके प्रश्ण होने चाहिए हमारे पास इसलिए आपको सुनना है हो सकता है मैं कहीं चूप कर जाओ तो और या मैं भी कह दूँ कि लंबाई होनी चाहिए अब पिर मैं इसका जवाबी नहीं दूँ तो आप पूंच तो सकते हो कि साब आपने कहा था तार की लंबाई अधिक होनी चाहिए तो उसका जवाबी नहीं दिया है नहीं तो कहने का मतलब यह डिस्कुशन रहना चाहिए तो साब सर्वत एक समान दस मीटर लंबा मिश्च दातों वो इरिटेटा है कांस्टेंटन यूरेक और मैगनेन का तार होता है कारण बता ही दिया इन तीनों के लिए या मिश्च दातों के लिए ताप प्रतिरोध गुणांग नगणने होता था ताप में परिवर्तन से इनके प्रतिरोध में होने वाले परिवर्तन नगणने होते हैं अब देखो ये बिंदू ए है वो दूसरे एक और बिंदू ले लेंगे ये दस मीटर लंबे तार को लकड़ी के तक्ते पर एक एक मीटर की दस पंक्तियों में हैं दा मैं लेप का सीनी अजियूम करवाना चाहता हूं कोशिश है मेरी अब देखो कितना कामयाब रहता हूं वो आप लोग बताएंगे मुझे हैं ने चार चार आठ नो और ये दस है ये तार कहीं से तोड़ा नहीं जाएं ये देखो यहाँ पर एक गिर्नी पर से गुजरता हुआ रहा है यहाँ पर भी गिर्नी है यहाँ पर भी गिर्नी है यह एक एक मीटर की दस लाइन है यहाँ पर भी गिर्नी है और यहाँ पर भी गिर्नी है तो गिर्नी पर लिपड़ नहीं बाष़ा वाषचा को मारो गोली है, ने, बाष़ा तो होती रही हो, तो यह A और B, यानि प्रत्म सिर्व को मैं A बोल देताउच अनतिम सिर्व को मैं Б बोल देताउचू तो एक लकडी के तक्टे पर इसे ये तार बिना तूड़े हैं, तोड ने रखा, गुर नी पर ब जैसे मीटर से तुम होता था, इससे इसमें भी स्केल होता है, एक मीटर लंबा स्केल होगा, है ने, नीचे इसमें स्केल दोनों तरफ होते हैं, उपर भी होते हैं, और नीचे की तरफ भी होता है, क्योंकि ताल लंबा चुड़ा, है ने, तो इसमें आपको स्केल नीचे मिले अब आपको ये तो लखड़ी के तक्ते पर विवस्ता मिल जाएगी अब आपको क्या करना है वो ध्यान से समझे साब है ने अब सर्कुट बनाएंगे अब आप क्या करें प्रथम और अंतिन सिरे के बीच शेनी क्रम में अब क्या क्या जोड़ेंगे देखो आप आप जोड़ेंगे सिसा संचायक सेल सेकेंड़ी सेल प्राइमरी में इस जो सर्कुट बतार रहा है इसमें आपको सेकेंड़ी सेल एक आप जोड़ेंगे की ये की जोड़ दिया आपने और आप जोड़ेंगे रियो एस्टेट मतलब धारा नियंत्रक इस पे मेरे को लगता है सब दिख रहा होगा आपको ये धारा नियंत्रक ये ये और बी के बीच शेन इक्रम में जोड़ दें जिससे मैंने जोड़ा है है ने इस्टेट करने की कोशिश कर रहा हूँ यह आप जोड़ दें प्रथम और अंतिम से रहे अब आपको एर भी वहां लिखाओ नहीं मिलेगा तो आप इससे समझ लेना ए उसको समझ लेना इससे आपने क्या जोड़ दिया पोजेट्व जोड़ दिया वो ए रहेगा सिद्धिसी बात है किलिए यह रिवस्टेट यानि धारा नियन तक धारा को कम जादा करने वाला मैंने आप से कही रखा है कि धारा कम जादा करो या आपकी इच्छा है जरूरी नियन परिधारा नियन तक लगा रखा है यह जो मैंने परिपत बनाया इसे विवो मापी का मुख्य वप या प्रात्मिक परिपत कहते हैं यह साब इसका मेन सरकीट है अगर कोई विशेश आवश्चकताएं नहीं हूँ तो प्रात्मिक परिपत में छेड़ जाड़ नहीं करनी चीए मैं उन्हीं कहे रहा कि साब इस्टिक्ट फॉरवर्ड नहीं करनी चीए करते हैं लेकिन आप ट्वेल्ट के बच्चे हैं आपके सामने ऐसा कोई प्रैक्टिकल ही नहीं है जिसमें आपको करना रहे वो तो ताव विद्युत्वाग बल होता अगर आपके सेलेवस में तो मैं कहता कि प्रात्मिक परिपत में आपको परिवर्तन करना पड़ेगा तो आप तो जो आपके सेलेवस में उसके according तो आप समझ लें कि इस परिपत में आपको किसी प्रकार का कोई छेड़ चाड़ ने करने हैं इस तरह से जोड़ देना शेड़ी कम में एर भी एक किसे कहेंगे सीसा संचाइक से सेकेंडरी सेल है सीसा संचाइक सेल के धनाग से जुड़े विंदू को आप एक कहेंगे आप चाहें तो प्रात्मिक परिपत में लगे होने के कारण इस सेल को EP कह सकते हैं अब EP का मतलब प्रात्मिक परिपत में लगे होने के कारण भूला है ठीक है जब अब आप कहेंगे कि हमें जो अन्नोन चीज जिसका मापन करना है वो कहां जोड़े हैं अब मैं आपको बता एम एफ या कोई भी वांत जैसे भी आपको केलकुलेट करना हो उससे आप एक्स वाई से जोड़ दें ये ध्यान रखें जैसे मानलो आप किसी सेल का विद्धुत वागबल ग्यात करना चाहतें तो पोजेटिव जोड़ें एक्स से और नेगेटिव जोड़ें वाई से अब आप गहेंगे ऐसे किसे याद रहेगा अरे भाई तो उची वह बिंदु किलाता है एक प्राइमरी सरकेट में उससे जूड़ा है तो उसको चाहां एसे सभी टर्मिनल पॉजेटिव ही जुड़ेंगे चाहें वॉल्ट मीटर का टर्मिनल उसी जुड़ेंगे चाहें सेल का、 टर मिनरों किसी का भी, तो जैसे अन्नोन किसी को भी आप मेजर करने के लिए आते हैं, तो A से पो जेटिव ही जोड़ें, अभ एक सेल लगा दें, तो A की जिए यहां पर सेल लगा दें, सेल का पो जेटिव किसी से जोड़ें आ, X से, हैने, और दूसरा से रवाई से फिर वाई से सेंउजगतारा का मतलब copper wire, ये बस ये जो wire होते हैं, ये wide wide जो दिखा रखे हैं मैंने, ये होते हैं मिश्डात्यों के वागी और जो ये आपको yellow और गिरा दिख रहे हैं, ये सब copper होते हैं बागे सबसे हो जगतार बोलते हैं ये कोपर के उते हैं गेल बैनो-मीटर जोड़ दे हैं- उर-गेलवेणो-मीटर के दूसरे से आप– नंबा चोड़ा वायर जोड़े हैं जोड़ें क्यूंकि अपकि भार आपको Jोकी को 10 मीटर लंबे तार पर चलाना है जब कि मीटर से तुमें तो एक मीटर लंबे तार पर ही चलाना होता था तो यहाँ पर आप इच्छा खासा लंबा चुड़ा तार लें ताकि उससे आप ऐसे भी यानि दस मीटर लंबे तार पर सरका सकें इसे कहते हैं दित्यक यानि सेकेंडरी सरकिट दित्यक परिपद आपको जो भी चेंज करने होंगे वह सेकेंडरी में करने होंगे प्राइमरी में आपको कोई चेंज नहीं करना तो यह सब बेसिकल इस्टुमेंट है जिसका वाइट वाइट वाला पोर्शन जो मैंने बना रखा है यही आपको लेब में दिखेगा फिर बाकी यलो डार्क यलो जो है यह आपको कनेक्ट करना पड़ेगा यह आपका काम है कनेक्शन करना फिर आप प्रेक्टिकल करेंगे अब हमें तो क्या है थ्योरी में भी वह मापी पड़ना है तो सब हम इतना बार बार बड़ा सर्कित बना के कैसे पड़ पाएंगे? तो हम देखो सिंबोल इसका प्रदस्षन करेंगे, हम 10 मीटर लबेटार को एसे भी से दिखा देंगे, हम बार बार हैं कि हम तो तेओरी पढ़नी है, अब बार बार के इसको लेके बैठेंगे तो हम इस तरह से पढ़ेंगे अब हमें वेसा का वेसा कोई चेंज नहीं होगा चेंज बिल्कुल भी नहीं होगा primary circuit में वही संचर एक सेल याई सेंड इसके विद्य वागबल को मैंने ईपी लिख दिया ये प्लस मैने लिखना जोड़ नी है की यानी कुण जी और दारानींतर को श्येनिक्रम में जोड़ देंगे ये दारानींतर को हम ने श्येनिक्रम में जोड़ दिया ये देखो यह देखो आप दार की हेलो वाले को देखो इसको ही कहते हैं अपन क्या कहते हैं primary circuit या आपका primary circuit हो गया या isolate कर दिया secondary circuit में A positive से जुड़ेगा इसे X कह रहे हैं फिर negative से Y कह रहे हैं या गेल वेनमीटर और यह जो की तो अपने को बार बार जो अपने तो क्योंकि टोपिक पड़े जाएंगे तो अपने को तो यह presentation लेनी है वो तो आपको मैंने दिखा दिया कि laboratory में यह scene दिखेगा आपको laboratory में जब आप जाएंगे तो laboratory में यह दिखेगा वो अपने को बार बार design करनी है यह साथ secondary circuit है नगा यह secondary circuit जो भी परिवर्तन करने secondary में करेंगे primary को इसलिए जो दिखाने में isolate कर दिया तो यह साथ इसका simple सा तरीका यह simple circuit का परिच्चे हो गया इसकी बनावट होगी अब साथ working किसे करनी है आपको तो working को दो पदों में पढ़ते है अपर working किसे करनी है यानि इसका principle क्या है तो इसकी working को समझने के लिए कारे प्रणाली के दो अंग्रेजी में working के दो जैसे भी आप चाहो विभा मापी का सिद्दान भी केते हैं इससे कारे प्रणाली मैं तो कारे प्रणाली के नाम से ज़्यादा समझाना चाहता हूँ वरना यूँ समझो कि इसे विभो मापी का सिद्दान्थ मैंने आप से के दिया थोड़ा सा ये continue रहेगा मतलब जैसे अभी एपिसोड पढ़ रहे हैं अपन तो ठीक है बहुत ज़्यादा कोशिश करते हैं कि यहीं खतम करें पर हर चीज अपने बस में नहीं है तो यह थोड़ा थोड़ा इसमान लोभी में कहीं मेरे को घंटा बर होने के बाद तो रोकना ही पढ़ता है ने अपिसोड तो केने का मेरे मतलब है कि अगर मेरे को रोकना भी पढ़े तो फिर मैं जो नेक्स लेक्चर चालू करूँगा वही से ही चालू करूँगा आप उसकी बोधेशनल ने टेंशनल है ने आप सब विभाव मापी के सिद्धान में आप सबसे पहले समझो विभाव प्रवनता है ने बस यहां से सारी बात समझ में जाएग विभाव प्रवनता यानी पोटेंशिल ग्रेडियंट है ने इसको एक्स से डिनोट कर देता हूं मैं वह यह डिनोशन कोई केस से करता है कोई केस से उससे आप टेंशन में मत रहेजिए आप तो पहले इस बात को समझें फिर अपन आगे देखते हैं यही इसकी जान है यहीं के दें इसी से सारा विवस्ता बेटेगी विभाव मापी के तार जो अपन सामाने दे 10 मीटर के रहे हैं जो ज़्यादा लंबाव तो और यह अच्छी बात है विभाव मापी के तार की इकाई लंबाई पर विभाव के पतन को विभाव प्रवनता कहते हैं इसको थोड़ा सा मनन करके समझो इकाई लंबाई पर विभाव के पतन को यानि तार के पर सेंटीमीटर वोल्टेज को पर सेंटीमीटर एक सेंटीमीटर में कितना वोल्टेज है उसे ही विभव प्रमणता के ना तो देखो क्या है हर चीज में डाप़् में गुसना पढ़ागा विशेश्टो horses इस्टूमेंट में तो आपको गुसना ही पड़ेगा, तो विभाव मापी के तार की इकाई लंबाई में, विभाव के पतन को, और मैंने सीधे सिर्म समझाई दिया, कि एक सेंटीमेटर में गोल्टेज को, विभाव प्रवनता कहते हैं, विभाव प्रवनता, विभाव मापी के द्वारा मापित न्यूनतम विभाव प्रवनतर है, उससे कम विभाव प्रवनतर का मापन विभाव मापी नहीं कर सकता, तो विभाव प्रवनता, विभाव मापी द्वारा मापे जा सकने वाला न्यूनतम विभाव प्रवनतर है, और अंतिम बाद, विभाव मापी से प लंक निलिखा जाएगा तो देखो सब अपने तार की लंबाई में लिख रहा हूं ने यह मानली एल अब तार के सिरों पर विवांतर यह मानली अपने केपिटल भी तो एल लंबाई पर विवांतर कितना केपिटल भी तो एकाई लंबाई पर विवांतर कितना वी अपन यह बूब परवनता होगी साब यानि एक सेंटीमीटर में वोल्टेज अब इसका मात रहके वोल्ट प्रती सेमी भी रख सकते हो या आप चाहूं तो वोल्ट प्रती मीटर भी कई एक्ष्टरनल नाराज वाते हैं वोल्ट पढ़ते हैं, तो आप सब जगे हैसाई का यूच करो, वैसे मैं व्यक्तिगत आपको अनुभव बताओं, सेंटीमीटर में लेने से कोई फरक नी पढ़ता हूं, क्योंकि हम सारी लेंथी सेंटीमीटर में लेंगे, अगर आपने विवो प्रवन्ता का मापन करते समय, बागी लंबाईओं को भी आप सेंटीमीटर में लिखना, सिध्य इसी बात है, और अगर आप भी वो प्रवन्ता को मीटर में आपने पड़ेगा, अब इसको अपन थोड़ा सा खीचते हैं, खीचते हैं, मतलब एक चीज को खोल के तो देखना पड़ेगा, क्या क्या है इस तो सब यदि तार में मैं चोटे चोटे में लिखता हूँ तार में धायरा कैपिट्ल आई तार का प्रतिरूद अब यह नहीं लिख रहा है अब यू तो तार में धायरा अपने माने सो तो एक से क्या लिख देंगे सब एक से विवो प्रवनता एक्स बराबर आई आर अपोन एल येलो सब एससे लिख देंगे ये शेप बनते जा रहे हैं आपके सामने ये बिन बिन रूप बनते जाएंगे तो एक एक फेज चलता जा रहा है मैं फेज के रूप में लेलता हूँ इसको अब डारा कैसे निकालने साब तो प्रात्मिक परिपत में लगे सिसा संचायक सेल मैंने आपको दिखाई रखा था हैंने सिसा संचायक सेल अब इसका विद्वाग बल ईपी लिख दो या ई लिख दो जैसे आपके इच्छाओ अभी तो ई लिख देते हैं इसको क्या जागे लिख देते हैं ए ठीक है प्रतियोद मैंने मानलिया आडेश मैं सेल का रांतिक प्रतियोद कितना मानलिया इस मोल और इस तोटल काड़ेश आंतिक प्रतियोदार और तार का प्रतियोद तो अपन लेगी चुके और सेल का विद्युद्वाकबल अपने इमान लिया तो देखो सब अब मुआ लिखने की जो इतनी क्योंकि आप बोल दिया मैंने तो आई बराबर कितना होगा आई बराबर कुल वोलता बटा क प्रतियोद तार का प्रतियोद दारा नियंतक का प्रतियोद और आंतिक प्रतियोद ये तीन प्रतियोद है तो ये अपने मालिये साब ये ये हैं है अब रखो दो में दो से एक्सीजी इक्वल टू आई की जए क्या लिख दें ए आर दारा नियंतक का प्रतियोद आंतिक प अब देखो यदि दारा नियन तक के प्रत्रियोत को नगर्ने मान ले होता भी है वास्तों में आंतिक प्रत्रियोत को भी नगर्ने मान ले वास्तों में दित्यक्सेल का आंतिक प्रत्रियोत नगर्ने मान ले पॉइंटों में होता है पॉइंट वन पॉइंट तो ये तो मान सक हैं जब दारण इन तक का तो चलो थोड़ा ज़्यादा होता होगा लेकिन यह तो अपन मान सकते हैं कि सेल का अंति प्रित्यों नगड़ने होता है तो अब यह कुंसा रूप आगे तो तीसरा ने वह प्रॉंट था कि रूप दिखा रहा हूं यह एक पहला आगे था यह दूस पल्डू क्या लिख सकते हैं यह फोने पहल भी लिख सकते हैं मैंने इतना यह इसनी घूमाया क्योंकि कई जगे डारेट इप यह लिख देते हैं डारेक निलिक ना चीए उसकी कंडिशन है यह वाद तो यह आगे साब ही काई लंबाई पर भी भो का पतन है तो यह तार की लंबाई वी और उस पर मैंने विभवांतर कितना माना, तो केने का मतलब अपन अपनी जगे पर सही है, कि उसमें कोई अपन गलती नहीं कर रहे, किसा अपन ने को इसमें मिस्टेक कियो, अब सब ये तो तार की लंबाई पर विभव का पतन, अब केसे मापेंगे, यह सब 10 मीटर लंबे तार AB को तो अपन ने दिखा दिया S है नहीं, बिल्कुल सिंपल है जाब, यह आपके सिसा संचाइक, यह कुंजी और यह बार-बार ही बनाएंगे अपन है नहीं, इसलिए मैं फुलो में बनाऊंगा आप इसको नहीं, थोड़ा अब आप भी समझते हों मजबूरियां, यह कुंजी के, यह रियो स्टेट, अब सब यह आपने कोई सेल है, जिसका विद्युत्वाकबल अज्यात है, यह मापना है आपको, ठीके साब, सिंपल, आपको कुछ नहीं करना, मैंने X की जएगे क्या कहा था, देखो अभी मैं दिखा रहता हूँ, आपक कहा था, कि X पोजेट्व से जुड़ेगा, यानि एवरी पोजेट्व जुड़ेगा उचिवाबिंदू से ने, तो आपको ध्यान रखना है थोड़ा सा, तो साब, यह मैंने अज्यात का पोजेट्व ऐस से जोड़ दिया, और नेगेट्व गेल वनो मीटर से जोड़ दिय यहां से भी मैं आगे जोगी, अब आपको कुछ नहीं करना, आपको यह जोगी इस दस मीटर लंबे तार पर चलानी है, ठीक है, कब तक चलानी है, तो इसमें ज्यादा लंबा में खीचने के मूड में नहीं हूँ, आप यह जोगी, इस दस मीटर लंबे तार पर चलाईए, और वहां रुक जाईए जहां पर गेलवनो मीटर में जीरो दिख जाए बस वहां रोक दू गेलवनो मीटर में जीरो आपते आपको रुक जाना है सिदा सिदा यह अलग से दिखा दू आप रुक गए यहां पर गयल्वन व मेटर में क्या दिख रहा है आपको जीरो बस वहां रोक देना अपको ने गयल्वन व मेटर की खास यह तो उसमें दोनों तरफा अंक लिखे होते हैं तो जोकी को चलाओ वहीं 10 मीटर लंबे तार पर चलाओ ऐसे चलाओ बी तक तो बीच में ही कई एकदम गयल्व अजाता है तो उसको कहते हैं विभाव मापी की संतुलन अवस्था उसको क्या बोलोगे विभाव मापी की संतुलन अवस्था के लिए जहां पर या जिस बिंदू पर शुन्याया है तार पर उस बिंदू को बोलोगे आविक्षेप या संतुलन बिंदू याद आ रहे कुछ नहीं आ रहा होगा मैं आपको बताओं याद आना चीए याद आना चीए देखो आपको विभाव मापी किस के सिद्दान पर आधरित करा है किस पर आधरित उसकी कारव है अविक्षेप बिंदू अर्थात मापन करते समय हो है पर इपस से कोई धारा ग्रहन नहीं करता है तो यह आपको पहले ही समझा दिया है ठीक है अब सब देख लिए आपने कि वही मापन करते समय वो धारा लेगा ही नहीं धारा लेगा ही नहीं उसका किस सुई का रहेगी जीरों पर इसलिए उससे अनंत प्रतिवूत का आधश वोल्ट मीटर कहते हैं न जाब दोनों बाते होगी तो जब भी यह तो एक बात अपते हो कुछ चीरों तो रटो गेल्वेन मीटर में जीरों आते ही पोजिशन क्या के लाएगी संतुलन अवस्ता बिंदू को क्या कहेंगे आव एक शेप बिंदू या संतुलन बिंदू इस समय उच्छिव बिंदू ए वह जोकी के बीच जो भी तार है उसकी लंबाई को आप बोलेंगे संतुलन लंबाई संतुलन लंबाई जिसको मैंने फिलाल किस से दिखा रखका है इस मौलेल बिल्कुश समझी आप अब आप बिल्कुश सीधा सा फंडा देखो सब ये दो मिंट का काम है देख लो संतुलन की आवस्था में दो लाइन में आपको बात समने है बस संतुलन की अवस्था में अब संतुलन की आवस्था में तो Galvanometer किस किस के बीच में लग रहा है तार का तो AJ, SJ और इदर ये सेल, Galvanometer में आ रहा है विक्षेप 0 यानि कोई धारा नहीं बेरी और कोई धारा कब नहीं बहेगी जबकि E और तार पर A जे के मद्दे विवानतर क्या हो समान हो जैसे हँआपन Wheat Stone Bridge में अपन कहते हैं कि मद्दे वाले शाका में धारा नहीं है तो उसको उता देते हैं क्यों नहीं है क्योंकि उपर का बिंद्धु भी और नीचय का बिंद्धु डि दौनपर यह वो समान है इसे मद्देवाली शाका में धारा नहीं है ऐसा आपन मीटर से तुम बोल तो भई यहां भी तो यह जीरो दिखा रहा है इसका मतलब एवज एक मद्दी विभांतर और अग्या सेल का विद्धुत वाग बल दोनों बराबर है थीक है सब अब आप ट्रिक समझो इकाई लंबा विभाओं के पतन को क्या कहते है जो आपको पहले पढ़ा दिया सिद्धसी देब दता इकाई लंबाई में वोल्टेज लंबाम फैंसमें एक्स आप तो इसे हिंदी में समझा करो तो यह लंबाई में कितना वोल्टेज होगा X से ले, येलो सब, एक काई लंबाई में विभाव का पतन, यानि विभानतर, यानि वोल्टेज, X से, तो L लंबाई, तार की L लंबाई पर कितना होगा, X से, और ये किसके बरावर होना चीए, V, A, J के बरावर, और V, A, J किसके बरावर है, E के बरावर, तो देखो X से, E is equal to XL, यानि विभावर, मतलब आपका अज्यात विद्युत्वाग बल, केवल और केवल, किसके द्वारा माप लिया जाएगा, केवल और केवल, लंबाई के द्वारा माप लिया जाएगा, केवल और केवल, विबो प्रवन्टा तो ठीक है पता हो नहीं चीछ, वो तो आपको समझे इती पहले, लेकिन आप विबो मापी से कुछ भी मापन करें, वो किसकी फोम में लाके देगा आपको मापन, लंबाई की फोम, वो दारा नापेगा तो भी लंबाई की फोम में, वोल्टा नापेगा वो लंबाई की फोम में लाके डाल देगा, लंबाई की फोम में लाके डाल देगा, लंबाई की फोम में लाके डाल देगा, लंबाई की रूप में मापन करके वो आपको दे देगा, यह वो मापी की खासियत है, किलर सब, तो सब यह बराबर एक से फिर अपन, अभी सिधा देखो अओं जयात को कॉंपेरीजन ग्यास से कर यह तो ग्यात है सब और यह अजयाद इन दोनों का पोंपेरीजन कर रहे हो पता किस से पढ़ रहा है तो आपको पता पढ़ी रहा है क्या में अजयात का प्रवनता पढ़ी तो विवो परोंटा केते हैं तो तार पर तो वोल्ट आपको पता ही नहीं यानि हर सेंटीमीटर में कितना वोल्टेज उपता है अब माल लेजिए जैसे अंकों मैं अगर मैं बोलूं कि साथ यह आपने जिसे मालो यह का पॉइंट जीरो वन एल आई साथ 300 मिटर तो कितना हो गया तो साथ ए और जे के बीच में कितना वोल्त 3 वोल्त तो पिर सेल का विद्धु तो आपकितना 2 तर ती तो यह निका बीच में नगी बोल दिया एक्स इस इकवाड तो कितना वोल्त पर सेमी है आउने जांट जाएं एक सेंटीमीटर में वोल्टेज पॉइंट जिरो वन है एक सेंटीमीटर में वोल्टेज का मान पॉइंट जिरो वन है अब एल कितनी आई पॉइंट जिरो वन है तो इस समय ग्याश विद्ध वाग भल भी तो सिंपल बहुत सिंपल अब इसमें साथ चोटी चोटी दो तीन बातें बतायता हूं पहली बात इस पर चूप से जितने भी पोजेटिव हैं चाहे वोल्ट मीटर का पोजेटिव हैं कोई साथ वी है वो सदे उच्शी हो बिन्दु ऐसे जुड़ है एक उच्शी हो बिन्दु इस संसे कहते है क्योंकि ये संचायक सेल के दनाक से जड़ा है इसने इसको कहते हैं उच्चिवो बिंदू तो सभी पोजेटिव देखो आप नीचे वाला पोजेटिव उपर वाले पोजेटिव सर्किट में जितने भी पोजेटिव है सब उच्चिवो बिंदू ऐसे जुड़े होने चाहिए दूसरी बात आप संतुलित लंबाई लेंगे तो संतुलित लंबाई सदे उच्चिवो बिंदू से ही लेनी है बीस से नहीं लेनी अब आपका ये confusion हालागे मीटर से तुम्हें बोल दियाता मैंने लेकिन यहां दूर हो जाना चीए कि आप संतुलित लंबाई उच्चिवो बिंदू से ही लेंगे तीसरी बात है अंदर तीसरी बात में ये है दो बाते बता दी मैंने एक तोस बता दी है सबी पोजेटिव से जुणने चाहा हम तीसरी बात है विभाव मापी से मापना एक तुलना विदी है comparison है just comparison इसनिए ध्यान रखें कि अग्यात का मान संचायक से ज़्यादा नहीं होना चाहिए जैसे मान लो ये अग्यात से ले साब पांच वोल्ट और ये है थ्री वोल्ट आप जीरो कभी आये गई नहीं संतुलन हो गई नहीं क्योंकि तीन वोल्ट से आप पांच वोल्ट को कैसे बेलेंस करोगे तो आप से प्रश्ण पूछ सकता है कोई कि हमने वोल्ट मीटर से अग्यात का मापन किया और संतुलन मिंदू आई नहीं रहा तो आपका क्या जवाब होगा आप सीदा सीदा के दिना इसका मतलब अग्यात विवानतर वोल्ट अजो भी है वो संचायक सेल के विद्दवागबल से अधिक है तब ही जीरो नहीं आ रहा तो विवानतर वापी में जीरो ना आवे इसका एक ही कारण हो सकता है कि आपका जो अग्यात है वह प्रात्मिक परिपत में लगे संचायक सेल की वोलता से ज़्यादा है क्योंकि ये क्तुलना भी दिये सीदी सीदी तो साब एक ही इंपोर्टेंज बता दी सभी संचायक से लेनी है और इसको चिवो विंदू कहता है सभी पोजिटिव हैसे जोड़ना और एक ये मापन जो आप कर रहे हो ये तुलना भी दिये इसे अग्यात का विद्वानतर प्रात्मिक परिपत में लगे संचायक से ज़्यादा नहीं होना चीए होगा अगर ऐसा हुआ जैसा मैं आपको बता रहा हूँ तो संचुलन कभी भी नहीं आएगा जीरो कभी भी नहीं आएगा बाकि आपको ये लेन्थ वगेरे सब बता ही दिये तो मुझे जो भी ध्यान हा रहा है वो मैंने आपको समझा दिया है फिर अन्य बातें नेक्स लेक्चर में करेंगे बस आज इतना है थैंक यू थैंक यू वेरी मच आशा करता हूँ हमारे टॉप एजुकेटर का ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करिए क्योंकि ज्यान बाटने से बढ़ता है और सही बताऊं तो पुन्नी भी मिलता है मुझे सुनने के लिए बाद बहुत धन्यवाद थैंक यू